आज हम बात करेंगे ऐसे बिजनेस की जिसकी चमक सबसे जादा है जिहां डाइमंड बिजनेस की तो सबसे पहले इसके मार्केट साइज के बारे में बात करते हैं जो 2018 में था 87.3 बिलियन डालर यानि की 6.5 लाक करोड रोड इसका उपियोग जोईलरी के साथ-साथ इंडस्ट्रियल यूज में भी किया जाता है क्योंकि चमकदार होने के साथ-साथ ये दुनिया का सबसे हार्ड मट्रियल है जिसकी वज़ह से कांच कटिंग, लेथ मशीनों इत्यादी में इसका यूज किया जाता है डाइमंड इंडस्ट्री का जो पूरा प्रॉसेस होता है वो 6 स्टेप्स में होता है सबसे पहला स्टेप है एक्स्प्लोरेशन यानि की खोज, फिर सेकंड स्टेप है माइनिंग, फिर थर्ड स्टेप है सॉर्टिंग यानि की उसकी छटाई, फिर चौथा स्टेप है कटिंग और पॉलिशिंग, फिर पांचवा स्टेप है जोलरी मैनुफेक्चरिंग और ला मिट्रियल इसका पाया जाता है उसके बाद माइनिंग के अगर बात करें कि माइनिंग क्या से की जाती है तो माइनिंग यहाँ पे दो तरह से होती है एक तो open pit मतलब कि गड़्डा खुद के माइन किया जाता है और एक दूसरी होती है जिसका नाम है underground mining, यानि की एक किलोमेटर नीचे तक से इसको निकाला जाता है, इसके साथ साथ marine में यानि की समुद्र में भी mining की जाती है, अब इसकी छटाई जो होती है, वो होती है color के आधार पे, size के आधार पे, shape के आधार पे और quality के आधार पे, इसके बाद में आती है cutting and polishing, cutting and polishing जो होती है, वो चार seas में classify की जाती है, यानि की cut, color, clarity और carrot, मतलब कि किस तरह का cut किया हुआ है diamond, उसका color क्या है, उसकी clarity कितनी है और वो कितने carrot का है, उसके बाद उसको wholesalers को बेज दिया जाता है, wholesalers को कहां बेचा जाता है, exchange में बेचा जाता है, जिसको हम कहते है और ऐसे 30 बोर्स पूरे दुनिया में पाए जाते हैं, और आपको ये जानकर है रानी होगी कि दुनिया का सबसे बड़ा बोर्स जो है, वो मुंबई में है, जिसका नाम है भारत diamond बोर्स, और सूरत में अभी दुनिया का सबसे बड़ा diamond बोर्स बनने जाता है, और एक और बात important है कि हर 10 में से 9 diamond इंडिया में polish और cut उसके बाद में जो next process होता है उसका नाम है jewelry manufacturing तो आप समझी गया होंगे कि अब जब wholesalers जो है वो designers को retailers को ये polish किये हुए और cut किये हुए diamonds बेज देते हैं और उसके बाद जो designers होते हैं वो उनको jewelry के अनगूप और polish करते हैं और cutting करके उसकी final उसका shape दे देते हैं और उसके बाद last process आता है retailing यानि कि उसको बेच दिया जाता है आगी इसके बाद में एक बहुत important चीज diamond business में होती हो कोई किसी तरह का conflict ना हो और पूरा assurance मिले कि यह diamond जो है वो कहां से है और यह बिल्कुल pure diamond है अब अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में लगभग 10 लाख लोगों पर रोजगार देती है industry बिल्कुल transparent diamond अगर है बिना किसी color का उसको सबसे pure माने जाते हैं गोल कोंड और भी महीं से निकला है और भी काफी सारे प्रसिद्ध हीरे जो है वहां से निकला है इसके अलावा सबसे बड़ा polishing and cutting का market जो है वो है सूरत सूरत में एंटर होने आला हर हीरा छे decimal point तक वे किया जाता है मतलब कि उसको point के बाद भी 6 अंकों तक उसको मापा जाता है और सू पूरे प्रसिस की तो आपने देखा कि 6 स्टेप्स होते हैं पर सूरत में cutting and polishing के के केवल 36 स्टेप होते हैं और फिर 17 स्टेप होते हैं quality check के, मशीनों से और export humanize से diamond का business जो है वो काफी ज्यादा sophisticated business माने जाता है और जो final step बाली जाती है इसकी best diamonds के लिए वो है forever mark inscription कुछ ही hero में forever mark inscription किया जाता है जो कि बिल्कुल best diamonds जिन गो हम कहते हैं उन में होता है और यह इसमें क्या होता है कि आपका जो इंसान का बाल होता है उसका 5000 वा हिस्सा इतनी म तो वहाँ पर number लिखा जाता है एक unique number लिखा जाता है जहां यह diamond कटते हैं उसका planning department का head आपको पता है कौन सी class का pass आउटो का है वो 7 पास है तो इसका मतलब यह है कि अगर आपकी आखें तेज और पार्खी है और हातों में कारेगरी है और साथ में लगन है तो आप इस business में इंटर कर सकते हैं तो आज हमने देखा कि diamond का business किस तरह से होता है उसके पूरे process देखे उसके steps देखे कहां पर यह होता है यह सारी चीज़े देखी हम किसी दूसरे business के बारे में और किसी दूसरी चीज़ के बारे में अगले episode में बात करेंगे तब तक के लिए हम सब्सक्रा जाइए हम सकते हैं